आज हम पत्ता गोभी के पकौड़े बनाएंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी होते हैं। आपने पकौड़े तो बहुत खाए होंगे, लेकिन इस पकौड़े की बात ही कुछ और है। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी की।
नमस्कार, Anita Classy Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
यहाँ पर मैंने 150 ग्राम पत्ता गोभी लिया है। अब सबसे पहले हम इसे लंबे लंबे पतले स्लाइस में काटेंगे। इस प्रकार से आप पतले पतले स्लाइस में कट कर लें और इनके पत्तों को अलग करते जाएं। यहाँ पर मैंने सारे पत्ता गोभी को कट कर लिया है और इनके पत्तों को भी अलग कर दिया है। अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम एक मीडियम साइज की प्याज को लेंगे और उसे दो भागों में कट करने के बाद इसे भी हम लंबे लंबे स्लाइस में कट करेंगे और बिल्कुल पतला आप इसे कट कर लें और इसे भी हमें बिल्कुल अलग कर लेना है। अब इसे भी हम पत्ता गोभी वाले बॉल में डाल देते हैं। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच Jeera Powder, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक हरी मिर्च को मैंने बारीक कट कर लिया है। आप मिर्ची की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब एक इंच अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है। स्वाद के अनुसार नमक डालें। अब इन सभी चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे से आप इसे हाथों से मिक्स कर लें। नमक डालने से पत्ता गोभी पानी छोड़ने लगता है। अब हम इसमें एक चौथाई कप मैदा डालेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। इससे डो में अच्छा बाइंडिंग आएगा और साथ ही हम दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे। आप चाहे तो चावल का आटा भी डाल सकते हैं और थोड़े से धनिया पत्ती डालेंगे और इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। कॉर्नफ्लोर डालने से हमारे पकौड़े क्रिस्पी बनेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक कर छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब ढक्कन हटा लेते हैं। इसमें से थोड़ा पानी छोड़ने लगा है।
ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच सिर्फ मैदा डालेंगे और साथ ही हम एक पिंच के करीब मीठा सोडा डालेंगे और इन सभी को अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है। इधर मैंने गैस पर तेल चढ़ा रखा है और तेल गर्म होने के बाद इसमें से हम एक बड़ी चम्मच तेल ले लेंगे और तेल को इसमें डाल देंगे। इससे पकौड़े क्रिस्पी बनेंगे। अब इन सभी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लें। पकौड़े का बैटर अब रेडी है। इधर तेल भी अच्छे से गर्म हो चुकी है। इसमें हल्का सा बैटर डालकर हम तेल चेक कर लेते हैं। ये देखिए, तेल हमारी बिल्कुल गर्म है। अब हम थोड़ा-थोड़ा बैटर लेकर तेल में डालेंगे। आप छोटे या बड़े पकौड़े अपनी इच्छा के अनुसार बना सकते हैं और इसे हमें बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। जब आप पकौड़े तेल में डालें उस समय आप फ्लेम को हाई में रखें और उसके बाद फ्लेम को आप मीडियम करें और इसे क्रिस्प होने तक फ्राई करें। ये देखिए, बहुत ही जल्द ये अच्छे से क्रिस्प हो गए हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए। अब इसे हम एक प्लेट पर निकाल लेते हैं और इसी प्रकार हम सारे पकौड़े को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, हमारे क्रिस्पी पत्ता गोभी के पकौड़े बनकर बिल्कुल रेडी हैं। आप इसकी क्रंचीनेस सुन ही सकते हैं, ये बहुत ही क्रंची बने हैं। तो फिर देर किस बात की, आप भी पकौड़े बनाइए और एंजॉय कीजिए। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.